नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। Digital transaction mode IMPS, RTG, NEFT के मुकाबले बेस्ट है UPI, यहाँ समझे सबकी खासियत। लेन देन के तरीके में काफी बदलाव आया है। जहां पहले कैश से लेन देन होता था, वहीं अब online transaction का दौर आ गया है। ऑनलाइन फंड ट्रांसफर की बात करें तो अक्सर लोग UPI UPI बोलते हैं। आज के समय में UPI काफी पॉपुलर हो गया है, लेकिन UPI के अलावा भी कई तरीके हैं जिससे फंड ट्रांसफर किया जा सकता है। कई तरह से हो सकता है फंड ट्रांसफर, पर UPI है बेस्ट। UPI 2016 में लॉन्च हुआ था। फंड ट्रांसफर करने में RTGS सबसे पुराना तरीका है। पैसों के लेन देन के तरीके में पिछले 10 साल के भीतर काफी बदलाव देखने को मिला है। जहां पहले लोग एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करने के लिए बैंक जाते थे, वह काम अब चुटकी भर में हो जाता है। जी हाँ, UPI, IMPS, RTG, NEFT ने पैसे के लेन देन के तरीके को पूरी तरह से बदल दिया है। वैसे तो online transaction के लिए IMPS, RTG, NEFT जैसे मोड मौजूद हैं, लेकिन इन सब के अलावा UPI काफ़ी पॉपुलर मोड बन गया है। अब ऑनलाइन पेमेंट के लिए लोग UPI करना काफ़ी पसंद करते हैं। UPI ने एक हद तक हमारे पर्स को डिजिटल बना दिया है। अब घर से निकलने पर पॉकेट में हाथ डालकर पर्स चेक करने की ज़रूरत नहीं होती है। हम आपको नीचे बताएंगे कि सभी ऑनलाइन payment mode में से UPI काफ़ी लोकप्रिय क्यों हुआ है। NEFT साल 2005 में भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने NEFT की शुरुआत की थी। यह एक तरह का इलेक्ट्रॉनिक फंड है जिसका इस्तेमाल फंड ट्रांसफर के लिए किया जाता है। बता दें कि NEFT के जरिए आसानी से एक बैंक से दूसरे बैंक में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। हालांकि इसके लिए इनेबल बैंक अकाउंट होना जरूरी है। यह फंड ट्रांसफर करने का सिक्योर तरीका है। NEFT के जरिए फंड ट्रांसफर करने के लिए कस्टमर को बैंक में जाकर फॉर्म फिल करना होता है। इस फॉर्म में वह सेंडर और रिसीवर के बैंक अकाउंट की डिटेल्स देता है, जिसके बाद बैंक द्वारा फंड ट्रांसफर किया जाता है। NEFT के फायदे। NEFT एक one to one payment facility है। इसमें फंड ट्रांसफर करने के लिए थर्ड पार्टी की जरूरत नहीं होती है। NEFT के जरिए फंड ट्रांसफर करने के लिए बैंक द्वारा कम चार्ज लिया जाता है। NEFT के जरिए आधे घंटे में फंड ट्रांसफर हो जाता है। यह फंड ट्रांसफर करने का सिक्योर और फास्टेस्ट तरीका है।
फंड ट्रांसफर करने के लिए कोई चेक, डिमांड ड्राफ्ट की जरूरत नहीं होती है। NEFT के जरिए लोन, क्रेडिट कार्ड की पेमेंट भी की जा सकती है। imps imps भी फंड ट्रांसफर करने का इलेक्ट्रॉनिक तरीका है। imps का full form immediate payment service है। imps के जरिए कस्टमर तुरंत एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर सकता है। इस सर्विस के जरिए एक बैंक में या फिर किसी दूसरे बैंक में भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। imps के जरिए जो पैसे ट्रांसफर होते हैं वह रियल टाइम होता है, यानी पैसे ट्रांसफर होने में टाइम नहीं लगता है। imps के जरिए कितना भी फंड ट्रांसफर किया जाता है, इस पर कोई ट्रांसफर चार्ज नहीं लगता है। imps के फायदे। इसके जरिए आधार नंबर और मोबाइल नंबर के जरिए भी फंड ट्रांसफर किया जा सकता है। यह फंड ट्रांसफर करने का फास्ट, सेफ और सिक्योर तरीका है। imps में फंड ट्रांसफर करने की कोई लिमिट नहीं होती है। बैंक हॉलिडे वाले दिन भी imps सर्विस चालू रहती है। Net banking, ATM, mobile phone से आसानी से imps की सर्विस का लाभ उठाया जा सकता है। imps से पेमेंट के लिए bank account number, IFSC code आदि जानकारी की जरूरत नहीं होती है। imps में रियल टाइम फंड ट्रांसफर या सेटलमेंट होता है। RTGS RTGS जिसे रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट भी कहते हैं, इसमें भी आप कितनी भी राशि ट्रांसफर कर सकते हैं। RTGS की शुरुआत 1985 में तीन सेंट्रल बैंक के जरिए हुई थी। आरबीआई ने 2004 में इसे भारत में लॉन्च किया था। आज बहत्तर से ज्यादा बैंकों में RTGS की सुविधा मिलती है। इसमें भी लेन देन की कोई अधिकतम और न्यूनतम लिमिट नहीं होती है। RTGS के फायदे। RTGS से ऑनलाइन और ऑफलाइन पेमेंट की जा सकती है। इसमें पेमेंट को शेड्यूल भी किया जा सकता है। RTGS की सर्विस चौबीस एक्स सात उपलब्ध है, यानी कभी भी पेमेंट किया जा सकता है। यह one to one crediting system है। UPI सरकार द्वारा शुरू की गई digital India अभियान में UPI की अहम भूमिका है। यह कैशलेस ट्रांजैक्शन को पूरी तरह से बढ़ावा दे रहा है। आज भारत ही नहीं दुनिया के कई देशों में UPI का इस्तेमाल होता है।
आरबीआई और एनपीसीआई एनपीसीआई ने साल 2016 में यूनिफाइड इंटरफेस पेमेंट UPI को लॉन्च किया था। UPI के जरिए पेमेंट करना काफ़ी आसान है। इस वजह से लोगों के बीच यह काफ़ी पॉपुलर है। UPI की लोकप्रियता इस बात से साबित हो जाती है कि एक महीने में 10 लाख से ज़्यादा यूज़र UPI के जरिए पेमेंट करते हैं। अब पटरी की दुकानों से लेकर मॉल के शोरूम तक UPI ने अपनी धाक जमा ली है। UPI के फायदे। सिंगल क्लिक के जरिए आसानी से UPI पेमेंट की जा सकती है। UPI के जरिए पेमेंट भी की जा सकती है और रिसीव भी किया जा सकता है। UPI यूजर एक दिन में एक लाख रुपए तक की पेमेंट कर सकते हैं। UPI आईडी के माध्यम से आसानी से कहीं भी पेमेंट की जा सकती है। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से UPI पेमेंट किया जा सकता है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।